नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, न्यूज़ आई है कि indigo ने hyderabad airport पर गलती से सैंतीस यात्रियों के बैग छोड़ दिए हैं। जी हां दोस्तों, एयरलाइंस ने गलती स्वीकार की है और यात्रियों को अपना बैग सही स्थान पर पहुंचाने का आश्वासन भी दिया है। हाल ही में भारत में हैदराबाद हवाई अड्डे पर हुई गड़बड़ी में indigo एक घरेलू उड़ान पर कई यात्रियों का चेक इन सामान ले जाना भूल गई। एयरलाइन ने त्रुटि की पुष्टि करते हुए एक बयान जारी किया और कहा कि वे बैगों को स्थानांतरित यानी ट्रांसफ़र करने की दिशा में काम कर रही है। दुनिया भर की एयरलाइंस नियमित रूप से खोए हुए सामान की समस्या से निपटती है। यात्री अब हवाई यात्रा के दौरान अपने सामान को ट्रैक करने के लिए तकनीक का भी सहारा ले रहे हैं। indigo हैदराबाद से हाल ही में उड़ान भरते समय कई यात्रियों के चेक इन बैग लोड करना भूल गई। यह घटना 9 फरवरी को हैदराबाद से विशाखापट्टनम की फ़्लाइट संख्या छः ई चार सौ नौ में हुई थी। एयरबस ए तीन सौ इक्कीस नियो ने तेरह अड़तीस पर उड़ान भरी और चौदह अट्ठाईस पर विशाखापट्टनम पट्टनम में लैंड करवाया। फ्लाइट के ग्राउंड स्टाफ इस समस्या से अनजान थे, जब तक कि यात्रियों ने उन्हें हवाई अड्डे पर अपने बैग की प्रतीक्षा करते समय स्थिति के बारे में सचेत नहीं किया। लगभग एक घंटे के इंतज़ार के बाद एयरलाइन ने गड़बड़ी की पुष्टि की और प्रभावित यात्रियों को उनके घर पर बैग वापस करने का वादा किया। indigo ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया, हम यह पुष्टि करते हैं कि सैंतीस बैग अनजाने में हैदराबाद से विशाखापट्टनम जाने वाली हवाई उड़ान छः ई चार सौ नौ में छूट गए थे। हम यह सुनिश्चित करते हैं कि विशाखापट्टनम में ग्राहकों के घर पर सभी बैग सुरक्षित रूप से पहुंचा दिए जाएंगे। यात्रियों को हुई असुविधा के लिए हम हमें खेद है। वैसे दोस्तों, यह घटना कोई नई नहीं है। यह घटना अधिकतर हर airport पर होती रहती है। दुनिया में प्रत्येक airport पर ऐसा होता रहता है, यात्रियों के बैग छूट जाते हैं व बाद में उन्हें उनके पते पर पहुंचा दिया जाता है।
तो दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको आपके छूटे हुए बैग किस तरीके से घर पर पहुँचाए जाते हैं। यदि आपका बैग कभी नहीं, आपको नहीं मिल पाए और वह छूट जाए तो अराइवल में जहां आप उतरते हैं वहां कोई सुपरवाइज़र या उस एयरलाइंस का कोई भी ग्राउंड स्टाफ आपको मिले तो आप उसको इस जा, इसकी जानकारी दीजिए और उनसे कहिए कि हमारा बैग नहीं आया है, लगता है वह पीछे छूट गया, तो वह उसके बारे में आपको बताएंगे, आपसे आपकी डिटेल लेंगे। बैग का टैग हमेशा संभाल कर रखिए, जो आपको बोर्डिंग पास पर उसका नंबर दिया जाता है, बैग का टैग का भी एक नंबर आपको दिया जाता है, तो वह उनको दिखाइए, अपना आईडी दिखाइए, पासपोर्ट दिखाइए, उसके ज़रिए आपका एक फॉर्म भरा जाएगा। वह उस फॉर्म की एक फ़ोटो भी आप अपने पास रखिए और वह कंप्लेंट आप अपनी दर्ज करवा दीजिए, फिर आपके पते पर वह बैग पहुंचा दिया जाएगा। अच्छी एयरलाइंस इसी तरीके से काम करती हैं, आपका बैग आपके घर तक पहुंचा देती हैं। व कुछ एयरलाइंस आ, कहती हैं कि आप एयरपोर्ट से अपना बैग इतनी तारीख को कलेक्ट कर लीजिएगा और वह आपको फ़ोन नंबर व पूरी जानकारी देती है कि आपको बैग कहाँ से कलेक्ट करना है। तो दोस्तों, वीडियो के अंदर दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर व लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आगे भी मैं आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। दोस्तों, अधिकतर हम एयरपोर्ट से रिलेटेड जॉब जॉब से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। एयरपोर्ट पर कौन-कौन सी जॉब होती है, क्या-क्या काम होता है, उसके बारे में हम अधिकतर बताते हैं। आपका वीडियो देखने का धन्यवाद।